हेलो फ्रेंड्स, मैं आज आपके लिए बहुत ही अच्छा एक कटिंग का वीडियो लाई हूँ। जैसे मेरे ब्लॉग Dailyview फिल्म्स को आप सभी ने बहुत पसंद किया है। मेरे कटिंग्स के जो वीडियो हैं, शॉर्ट्स हैं, काफ़ी सारे व्यूज़, लाइक्स एंड आते हैं वीडियो में, तो काफ़ी आप पसंद करते हैं व्यूअर्स। मैं कटिंग के ऊपर, जैसे डेमी के ऊपर भी कटिंग आप लोगों को एक के बाद एक दिखाने वाली हूँ। तो Daily View Films M I S C miscellaneous जो मेरा चैनल है, उसमें काफ़ी सारे वीडियोस मैं अपलोड करने वाली हूँ कटिंग के ऊपर। तो ये मेरा कटिंग का जो वीडियो है, ये cutting multi advance multi steps with layers का कटिंग है, तो जो अभी बहुत ही ट्रेंडिंग है, बहुत ही खूबसूरत एक कटिंग है और बहुत वॉल्यूम भी इसमें आते हैं, बहुत सुंदर लगते हैं। किसी को किसी को भी आप ये कटिंग दे सकते हैं, चाहे टीनेज हो या फिर कॉलेज गोइंग गर्ल हो। जैसे मेरे जो क्लाइंट मेरी जो बैठी है अभी, वो एटीन इयर्स की है, बहुत ही खूबसूरत लग रही है कटिंग में, किसी को भी आप ये कटिंग दे सकते हैं। तो दोस्तों, कटिंग के लिए पहला जो बहुत ही ज़रूरी इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो है सेक्शन क्लियर चाहिए। सेक्शन लीजिए अच्छे से। तो आप देख रहे हैं पहले नीचे से कटिंग हम लोग करेंगे, जो साइड में लेके जो कटिंग होता है उसमें स्टेप्स आते हैं। तो दो सेक्शन अलग-अलग, जैसे ऊपर का सेक्शन मैंने अलग कर लिया है, तो नीचे का भी सेक्शन मैंने साइड करके मेरी जो कटिंग कर रही है, बहुत ही अच्छा कटिंग करती है, तो उसको कटिंग की है, साइड में स्टेप्स ऑलरेडी दे चुकी है फर्स्ट लेयर में। अब जो सेकंड सेक्शन है उसमें भी कटिंग दिया जा रहा है। आप देख रहे हैं पहले साइड में लेके फिर ऊपर लेके, ये जो कटिंग का मेथड है ये बहुत ही अच्छा है। और लेयर्स जो इसमें आते हैं, स्टेप्स जो आते हैं, बहुत ही वॉल्यूमाइजिंग स्टेप्स आते हैं, बहुत ही अच्छे लगते हैं कटिंग। तो आप साइड में लेके फिर ऊपर में अच्छे से क्लियर सेक्शन सेक्शन लेके आप कटिंग करें बहुत ही अच्छे से। जैसे आप देख रहे हैं कैसे इन बिटवीन फिंगर्स पकड़ी हुई है। और देखिए ये जो कटिंग अभी किया जा रहा है, ये बहुत ही बेहतरीन एक कटिंग है। जो मेरा ऊपर का ला, लास्ट सेक्शन है, अब उसको कट किया जा रहा है। सेम मेथड है, जैसे आप देख देख रहे हैं नीचे से ऊपर जैसे जा रहा है मेरा, तो ये एकदम 180 डिग्री में कटिंग हो रहा है। जो मेरा सेकंड सेक्शन था वो 180 डिग्री में नहीं था। तो आप लोग ध्यान दीजिए किस सेक्शन में, किस एंगल में, अगर आप लोग एक बार इसको ध्यान दे के देखिएगा, सीख जाइएगा तो कोई भी अच्छा कटिंग आप लोग कर लीजिएगा आसानी से।
तो दोस्तों देख रहे हैं इसको आ, सीधा कट किया जा रहा है और कटिंग को तीखा लाने के लिए शार्प दिखाने के लिए कटिंग एक बार नहीं सेक्शन को अच्छे से कंघी करें और दो तीन बार सेम कटिंग अच्छे से शार्पनेस लाने के लिए आप कट करें। ये जो आ, देख रहे हैं आप कटिंग ये जो तिरछा जो कटिंग है ये बहुत ही शार्पनेस लाता है और बहुत ही लेयर्स जो आते हैं बहुत ही बेहतरीन लेयर्स आप देख रहे हैं दोस्तों। कितने अच्छे लेयर्स आए हैं इसमें। तो इनके बाल काफ़ी ड्राई हैं और जो काफ़ी अच्छा वॉल्यूम आया था फिर आ, फिर भी पसंद नहीं आया है मेरे <laughs> स्टाफ को तो वो और वॉल्यूम देने के लिए इसको देखिए एक वी शेप में कटिंग दे रही है बहुत ही यूनिक कटिंग है। बहुत ही बेहतरीन कटिंग है। ये स्टाइल न्यू है। आपने कहीं देखा नहीं होगा ऐसा कटिंग का स्टाइल। तो आ, ये कटिंग ये जो अभी आ, कट हो रहा है सेक्शन में ये छोड़ने के बाद आप लोग देखिएगा कितना अच्छा आ, एक टेक्सचर लाएगा हेयर के हेयर में। तो स्टेप बाय स्टेप आप फॉलो करें। देखिए दोस्तों ये कितना अच्छा फॉल आया है इसमें। आ, और स्टेप्स मन चाहे ये जो एडवांस स्टेप्स होते हैं, ये स्टेप्स बाय स्टेप्स नहीं होते हैं। इसमें बहुत सारे काफ़ी स्टेप्स दिए जाते हैं जब तक सेटिस्फाइड नहीं होते हैं आप। तो फ्रंट में इनको जैसे इसका उम्र भी ज़्यादा नहीं है तो फ्रंट में लेयर्स काफ़ी अच्छे लगेंगे। तो लेयर्स कटिंग के बाद जो सेकंड सेक्शन है, सामने का फ्रंट दो पार्ट में आप कीजिए। सेक्शन मिला के फिर ऊपर का जो कटिंग हुआ है उससे मिला के आपको कट देना है, जैसे इसका कटिंग सेक्शन अच्छे से आ जाए, दो सेक्शन मिला के जो फ्रंट में हम लोग लिए हैं, टू सेक्शंस में तो उसको भी आप एक साथ लेके फिर कटिंग करें, पहले अलग अलग कट करके फिर एक साथ काटे। तो देखिए दोस्तों, कितना अच्छा फिनिशिंग आया है लेयर का, बहुत ही बेहतरीन कटिंग। फिर दूसरे साइड में भी सेम प्रोसेस दो पार्ट में फ्रंट में सेक्शन लिए गए हैं। देखिए, ये दूसरे तरीके से कट किया जा रहा है लेयर्स ये प्रोसेस भी आप लोग फॉलो कर सकते हैं लेयर्स कटिंग के। तो ये भी बहुत अच्छा कटिंग है। आप लोग देख के भी कट कर सकते हैं वीडियो को देखते हुए तो आप लोगों को सीखने में आसानी होगा। अच्छे से कंघी करें, कंघी एकदम साफ़ क्लियर होने चाहिए, नहीं तो कटिंग अच्छा नहीं आएगा। देख रहे हैं दोस्तों, इसके इनका बाल जैसे काफ़ी ड्राई है और रफ़ है, फिर भी कटिंग कितना अच्छा एक लुक लाया है।
तो फिनिशिंग में आपको बार बार कंघी करके देखना है। जब तक आपको सेटिस्फेक्शन ना आए तो मेरे क्लाइंट को और थोड़े छोटे चाहिए थे तो और भी कटिंग अच्छे से शार्प दिखाने के लिए, लेयर्स को और बेहतरीन करने के लिए कटिंग के ऊपर कटिंग तीन चार बार दिए जा रहे हैं। आप पहले नीचे से काटिए, फिर आप वन एटी डिग्री में लाएँ, फिर ऊपर में ला के काटिए तो ये कटिंग करने से देखिए अब कितना अच्छा एक फिनिशिंग में जो भी होता है आपको लगता है कि थोड़ा सा कट चाहिए, थोड़ा सा नीचे से आप लोग फिनिशिंग दे सकते हैं। और देख रहे हैं दोस्तों कितना प्यारा एक फिनिशिंग आया है कटिंग में। <laughs> मेरी स्टाफ अभी तक सेटिस्फाइड नहीं है तो ये एक बहुत ही यूनिक मेथड है। आप 90 डिग्री में इसको घुमा के रोल करके हेयर को ऊपर लेके जाइए और रोल आपका जितना अच्छा होगा स्टेप्स उतना ही मल्टी जो स्टेप्स हैं बहुत ही अच्छा टेक्सचर में आएगा कटिंग के बाद। आप देख रहे हैं ये बहुत ही अच्छा एक एडवांस कटिंग का मेथड है, बहुत ही अच्छा कटिंग है। इसका जो प्रोसेस अभी किया जा रहा है, जो ऊपर लेके रोल करके जो कटिंग होता है वो एक वॉल्यूमाइजिंग एक्चुअली कटिंग है। बहुत अच्छा वॉल्यूम भी लाते हैं हेयर में और बहुत ही अलग एक टेक्सचर देता है जो ख़ास करके आपका कटिंग डिफाइन करता है कि ये कट आपने किए हैं। तो ये मेरे सैलून में ये काफ़ी पॉपुलर है ये कटिंग। तो तो दोस्तों देख रहे हैं इसको बार-बार कटिंग किया जा रहा है, जैसे भीतर तक लेयर्स या स्टेप्स दिखे अच्छे से। तो देखिए कितने अच्छे शार्प आए हैं लेयर्स या स्टेप जो भी आप बोले। तो फिर आपको दिखाते हैं फिर आ, मेरे क्लाइंट का देखिए कितना अच्छा लग रहा है। आ, जैसे इसका लुक पहले था एकदम टोटल एक makeover हो गया है। जैसे विंटर में आ, फिर से इसको कटिंग दिया जा रहा है। जैसे विंटर में हम लोग काफ़ी पसंद करते हैं हेयर को खोल के रखना, आ, तो उसके लिए विंटर में एक अच्छा कट बहुत ज़रूरी होता है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों कितना अच्छा आया है कटिंग का जो टेक्सचर है, वॉल्यूम जो पहले इसका लुक था वो काफ़ी चेंज आए हैं लुक में। एक ह्यूज ट्रांजिशन ट्रांजैक्शन हुआ है और ट्रांजिशन हुआ है और लुक भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो लास्ट में फिनिशिंग में कट दिया जा रहा है जहाँ पे कुछ लग रहा है हमको थोड़ा कट चाहिए थोड़ा सा।
तो दोस्तों मेरी क्लाइंट बहुत ही अच्छी लग रही है, बहुत ही खूबसूरत एक makeover हुआ है। तो I hope ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। प्लीज़ comment करें, शेयर करें ज़्यादा से दोस्तों के साथ और subscribe करें मेरा चैनल, जैसे मेरे और वीडियोस आए तो आप फॉलो कर पाएँ। बाय दोस्तों।